खेसारी लाल यादव से जब नेहा सिंह राठौर के बारे में पूछा जाता है, उस वक्त खेसारी लाल यादव ने कुछ ऐसा जवाब दिया था जो काफी ज्यादा वायरल हुआ था।
कहती है कि खेसारी लाल यादव टुच्चा है, रोड छाप सड़क छाप जो है कलाकार है और उनको पूर्वांचल के लोगों को चौराहे पे जूता से मारना चाहिए।
देखिए वो हमारी बहन है, देखिए वो हमारी बहन है। अब पहचान गया हूँ जब से उन्होंने हाँ।
ये बोला है।
खेसारी लाल यादव ने कहा कि बागेश्वर बाबा जैसे लोग अपने यहाँ अगर खेसारी लाल यादव को बुला रहे हैं, it means कि खेसारी लाल यादव में कुछ तो बात है। खेसारी लाल यादव ने यह भी कहा कि नेहा सिंह राठौर को अपना चश्मा बदलने की जरूरत है, उनके नजरिया का दोष है, इसमें उनका कोई दोष नहीं है। खेसारी लाल यादव को दो चार लोगों ने खेसारी नहीं बनाया, बल्कि पूरी दुनिया, करोड़ों लोगों ने उनको खेसारी लाल यादव बनाया है। ऐसे में करोड़ों लोगों की नजर में अगर खेसारी गलत होते तो खेसारी कभी स्टार नहीं होते। Bhojpuri hit machine trending star कहे जाने वाले भोजपुरी इंडस्ट्री के धरोहर गायक अभिनेता खेसारी लाल यादव का एक नया इंटरव्यू सामने आता है और उस इंटरव्यू में खेसारी लाल यादव से जब एक सवाल किया जाता है कि एक लोक गायिका हैं जिनका नाम है नेहा सिंह राठौर, और नेहा सिंह राठौर ने अपने एक इंटरव्यू में आपको और पवन सिंह को सड़क छाप गवैया कहा है और नेहा सिंह राठौर ने ये भी कहा है कि ये भोजपुरी के ऐसे गायक हैं जिन्होंने भोजपुरी की बोटियां नोची हैं, इन लोगों ने भोजपुरी को कुछ दिया नहीं है, इन लोगों ने सिर्फ भोजपुरी के साथ बलात्कार किया है, ये लोग रेपिस्ट हैं, इनको सजा होनी चाहिए और ऐसे कलाकारों को यूपी बिहार पूर्वांचल के लोगों को सड़क पर खड़ा करके जूते चप्पल से मारना चाहिए क्योंकि ये इसी लायक हैं। इन लोगों ने भोजपुरी में फूहड़ फूहड़ अश्लील अश्लील गाने गाए हैं और अगर ये लोग चाहते तो भोजपुरी में एक से बढ़कर एक बढ़िया गीत गा सकते थे, लिख सकते थे, जैसे गीत मैंने गाए हैं। ऐसे में पवन खेसारी का नेहा सिंह राठौर के लिए इस तरीके की बातें बोलना खेसारी लाल यादव को कैसा लगा, इस पर आपका क्या बयान है? तो खेसारी लाल यादव कहते हैं कि देखिए, हम नेहा सिंह राठौर को अपनी बहन मानते हैं। उसके बाद जब खेसारी लाल यादव से पूछा जाता है कि क्या आप नेहा सिंह राठौर को जानते हैं, तो खेसारी लाल यादव ने कहा कि हाँ, इस बयान के बाद से जानने लगा हूँ। आपको बता दें कि खेसारी लाल यादव का एक इंटरव्यू वायरल हुआ था जिसमें खेसारी लाल यादव से जब नेहा सिंह राठौर के बारे में पूछा जाता है, उस वक्त खेसारी लाल यादव ने कुछ ऐसा जवाब दिया था जो काफी ज्यादा वायरल हुआ था। और इस बार खेसारी लाल यादव ने नेहा सिंह राठौर को जवाब देते हुए ये कहा है कि नेहा सिंह राठौर अगर खेसारी लाल यादव को खराब कह रही हैं या जूता चप्पल मारने की बात कर रही हैं तो नेहा सिंह राठौर को ये सोचना चाहिए, ये समझना चाहिए, ये बुद्धि लगाना चाहिए कि जब खेसारी लाल यादव अश्लील गवैया हैं, सड़क छाप गवैया हैं, तो उनको बड़े बड़े मंचों पर क्यों बुलाया जाता है। खेसारी लाल यादव ने कहा कि बागेश्वर बाबा जैसे लोग अपने यहाँ अगर खेसारी लाल यादव को बुला रहे हैं, it means कि खेसारी लाल यादव में कुछ तो बात है। इसके अलावा पवन सिंह का पक्ष लेते हुए खेसारी लाल यादव ने कहा कि पवन सिंह को देश की सबसे बड़ी पार्टी बीजेपी स्टार प्रचारक बनाती है। इसका मतलब कि बीजेपी ने कुछ तो सोचा होगा। अगर पवन सिंह इतने बुरे होते, सिर्फ अश्लील गाना गाते या मनोज तिवारी सिर्फ घटिया होते तो उनको बीजेपी अपने पार्टी में शामिल क्यों कर दी। खेसारी लाल यादव ने कहा कि ऐसा नहीं है कि लोगों ने गलतियां नहीं करी हैं, हो सकता है मैंने कुछ अश्लील गाए हों, पवन सिंह ने अश्लील गाए हों, मनोज तिवारी ने गाए हो, लेकिन जब इनके ऊपर जिम्मेदारी आई तब इन लोगों ने अपनी जिम्मेदारी का निर्वहन अच्छे तरीके से किया। खेसारी लाल यादव के कहने का मतलब ये था कि माना कि पवन सिंह, मनोज तिवारी, खेसारी लाल यादव, रवि किशन, निरहुआ ने अश्लील गाए थे, लेकिन अब वो लोग ऐसी गलती नहीं करते हैं, तो पुरानी गलतियों को भूल जाने में ही भलाई है। खेसारी लाल यादव ने तुलसीदास, वाल्मीकि जैसे तमाम लोगों का उदाहरण दिया और ये कहा कि जब उनके ऊपर जिम्मेदारी आई, जब उनको बताया गया, जब उनकी गलतियों का एहसास कराया गया तो वो लोग भी सुधर गए। खेसारी लाल यादव ने यह भी कहा कि नेहा सिंह राठौर को अपना चश्मा बदलने की जरूरत है, उनके नजरिया का दोष है, इसमें उनका कोई दोष नहीं है। ऐसे में उन्होंने नेहा सिंह राठौर के लिए कहा कि मैं अपनी बहन से ये कहना चाहूंगा कि उनको अपनी नजरिया बदलने की जरूरत है, क्योंकि खेसारी लाल यादव को दो चार लोगों ने खेसारी नहीं बनाया, बल्कि पूरी दुनिया, करोड़ों लोगों ने उनको खेसारी लाल यादव बनाया है। ऐसे में करोड़ों लोगों की नजर में अगर खेसारी गलत होते तो खेसारी कभी स्टार नहीं होते। ठीक खेसारी ने पवन सिंह के लिए भी यही बात कही कि पवन सिंह को पवन सिंह ऑडियंस ने बनाया है और ऑडियंस अगर पवन सिंह को पवन सिंह नहीं बनाना चाहती तो कभी नहीं बनते। ऐसे में सिर्फ एक इंसान के कहने से कोई बुरा नहीं हो जाता। अगर कोई स्टार है, किसी की कोई दर्जा है, किसी को कोई मान सम्मान मिलता है, किसी को बड़े मंचों पर बुलाया जाता है, इसका मतलब है कि उस इंसान में कोई ना कोई बात जरूर है। बाकी खेसारी लाल यादव ने बड़े ही प्यार से, बड़े खूबसूरत तरीके से नेहा सिंह राठौर की बातों का जवाब दिया। कोई भी अपशब्द खेसारी लाल यादव अपने मुंह से नहीं बोलते हैं और इस बयान के लिए खेसारी लाल यादव की प्रशंसा भी हो रही है कि, कि एक नेहा सिंह राठौर लड़की होकर खेसारी और पवन के लिए क्या कुछ बोल रही हैं और खेसारी लाल यादव मर्द होकर कितने सुंदर तरीके से नेहा सिंह राठौर को जवाब दिए हैं। इसी के साथ इस वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। धन्यवाद।